Hello students, I am Ravindra Singh Sisodia और इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ट्वेल्थ क्लास की first short story the gold watch. It's a very interesting story. इस कहानी में ये एक बहुत ही गरीब फैक्ट्री मजदूर की कहानी है जो कि कर्ज में दबा हुआ है और उसकी आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर पाता है। और एक दिन वो अपने फैक्ट्री के इंजीनियर की Gold Watch, सोने की घड़ी चुराने का असफल प्रयास करता है। एक दिन वो उसे दोपहर में जब सब कोई सारे मजदूर लंच के लिए जा चुके हैं और वो फैक्ट्री इंजीनियर उस घड़ी को रोज इंटरवल में टेबल पर छोड़ जाता है, तो शंकु जो कि एक फैक्ट्री वर्कर है उसके मन में उसको चुराने का ख्याल आता है और एक दिन उसे वो उठा भी लेता है, लेकिन फिर डर की वजह से उसे पुनः अपनी स्थान पर वापस रख देता है। तो this is a very interesting story. तो इसे शुरू करते हैं। इस कहानी के लेखक हैं Panjkara Rafi. Panjkara Rafi was born in Kerala in 1924। ये केरल में 1924 में पैदा हुए थे। He was a Malayalam writer. ये मलयालम भाषा के लेखक थे। Basically he was a leader in trade union. Basically ये श्रम संगठन के नेता थे। He worked for the upliftment of downtrodden. इन्होंने दलितों के उत्थान के लिए भी बहुत सारा काम किया। He was greatly attached the sufferings of the low paid workers. ये लो पेड मजदूरों के कष्टों से के साथ अटैच्ड रहे। He started writing stories with the narrative of these people. और ऐसे मजदूरों के लेख इन्होंने अपनी कहानियों में लिखकर कहानियाँ लिखना प्रारंभ किया। As on many previous nights, Sanku could not get any sleep that night. पिछली रातों की तरह आज भी शंकु पूरी रात सो नहीं सका। He turned and tossed in his bed. वो बिस्तर में इधर से उधर करवट बदलता रहा। But it was no use. लेकिन उसका भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। The more he thought the worse he felt. जितना ज़्यादा वो सोच रहा था उतना ही बुरा वो फील कर रहा था। He closed his eyes and lay on his torn mat. फिर उसने अपनी आंखें बंद की और वो अपनी फटी चटाई के ऊपर लेट गया। इन द डार्कनेस, अंधेरे में। And yet he could see it as clearly as during the day. लेकिन फिर भी वो दिन की तरह बिल्कुल स्पष्ट देख पा रहा था।
The deserted office room when everyone had gone out for rest or for lunch. वो रात में सोच रहा था और उसे अपनी ऑफिस का वह कमरा दिखाई दे रहा था जो कि वीरान था या कोई भी नहीं था, जब प्रत्येक मजदूर रेस्ट के लिए या लंच के लिए इंटरवल में जा चुका था। The glass window was only partly closed. Glass वाली विंडो आधी ही बंद थी। On one end of the table inside were a few fat volumes. Table पर एक किनारे पर कुछ मोटे-मोटे किताबें रखी हुई थीं। At the other end a pen, an ink bottle and so forth. और दूसरे किनारे पर एक पेन और एक स्याही की बोतल और कुछ अन्य चीज़ें रखी हुई थीं। And in between was a gold watch with its gold chain placed on a book. और उनके बीच में एक सोने की घड़ी जिसकी चेन भी सोने की थी, एक बुक के ऊपर रखी हुई थी। Open the window and stretch out your hand about a foot and you can pick it up. खिड़की खोलकर थोड़ा सा हाथ आगे अंदर करो, लगभग एक फुट, और आप उसे उठा सकते हो। Everyone is out for lunch. प्रत्येक मजदूर लंच के लिए जा चुका है। Nobody will know. शंकु सोच रहा था कि किसी को भी पता नहीं चलेगा। Shanku remembered his efforts, his cowardice and his vacillation during the past few days. शंकु ने अपने प्रयासों को, अपने भय को तथा पिछले कुछ दिनों से चल रही हिचकिचाहट को याद किया। He had never seen anyone there at that time. उसने उस वक्त वहां किसी को भी नहीं देखा था। And yet he had been afraid. फिर भी उसे भय लग रहा था। He had trembled and felt breathless. वो भय के मारे कांप रहा था और उसकी सांसें थम गई थीं। That was why he had refrained from taking the watch every time. यही कारण था कि वो हर बार उस घड़ी को चुराने में असमर्थ था। It would not do to put it off any longer. ज़्यादा समय तक इसे टालते रहना सही नहीं होगा। If he thought any further, he would not be able to do anything. अगर वो और अधिक सोचेगा तो फिर वह कुछ भी नहीं कर पाएगा। He might even blurt out his intention accidentally. हो सकता है कि वह अचानक अपना इरादा ही बदल ले। So he must take it tomorrow. इसलिए उसे यह काम कल ही करना होगा।
Suppose he did not. फिर उसके माइंड में एक प्रश्न उठा कि कहीं ऐसा ना हो कि वो उस घड़ी को वहाँ पर रखे ही नहीं। Sanku's thoughts began to linger over the thorny problems of his life. Sanku के विचार उसके जीवन की कठिन समस्याओं के ऊपर हावी होने लगे। Tomorrow would be the third day of the month. कल महीने का तीसरा दिन होगा। In another three days he would get his pay thirteen paise for thirteen days. और अगले तीन दिन में उसे तेरह दिन के तेरह रुपये पेमेंट के मिल जाएंगे। He had to pay four and half rupees for purchases at the store. उसमें से साढ़े चार रुपये उसे स्टोर से खरीदे हुए सामान के पे करने पड़ेंगे। There would be a balance of eight and a half rupees. और उसके पास साढ़े आठ रुपये शेष बचेंगे। He had repaid only five out of the ten rupees he had borrowed from the fund. उसने पिछले महीने फंड के दस रुपये उधार लिए थे, उसमें से पाँच ही चुकाए हैं। The previous month to go home for his mother's death anniversary, जो उसने पिछले महीने अपनी माँ के श्राद्ध के लिए उधार लिए थे। No, he must pay the remaining five rupees with interest at six paisa a rupee a week. नहीं, उसे वो शेष पाँच रुपये एक हफ्ते के एक रुपये के छः पैसे ब्याज की दर से चुकाने होंगे। At the tea shop he owed over three rupees for two weeks. और चाय की दुकान के भी दो हफ्ते के तीन रुपये उधार हैं। Besides previous arrears amounting to rupee and a half. और पिछले महीने का भी कुछ बैलेंस करीब डेढ़ रुपया चाय वाले का उधार है। He owed six rupees to Ali for supplying extra rice, bidis and other odds and ends. और अली की दुकान के भी छः रुपये उसे देने हैं, जहाँ से उसने कुछ एक्स्ट्रा राइस, बीड़ीज और कुछ अन्य चीज़ें खरीदी थी। One month's house rent was three rupees. और एक महीने का हाउस रेंट भी तीन रुपये था। In addition to these sums, he had taken small loans of 12 paise, 25 paise and 50 paise from several people. इस रकम के अतिरिक्त उसने कई छोटे-छोटे लोन बारह पैसे, पच्चीस पैसे और पचास पैसे कई लोगों से ले रखे थे। And his wife had reminded him two days before about the one rupee to be paid to the fish woman. और उसकी पत्नी ने भी उसे याद दिलाया कि दो दिन पहले उसने फिश वुमन से जो फिश ली थी उसके भी एक रुपया चुकता करना है। Sanku mentally added up the total amount that he needed. Sanku ने मन ही मन टोटल अमाउंट जोड़ लिया जिसकी उसे आवश्यकता थी। What he was going to get was just eight and half rupees. उसे केवल साढ़े आठ रुपये ही मिलने वाले थे। What he owed was twenty two rupees thirteen paise. लेकिन उसे बाईस रुपये तेरह पैसे चुकाने थे। He had other needs too. उसकी कुछ अन्य आवश्यकताएं भी थीं। He had borrowed three rupees from his wife. उसने अपनी पत्नी से भी तीन रुपये उधार ले रखे थे। This was out of the sum she had slowly saved up now and then in order to buy a waist chain for the younger child. ये पैसे उसकी पत्नी ने अपने छोटे बच्चे की करधनी खरीदने के लिए यदा कदा छोटी छोटी बचत करके बचा रखे थे। He had assured her that he would buy it out of his pay that month. और उसने उसे आश्वासन दिया था कि उस महीने वह अपनी पे में से उसे जरूर खरीद कर दे देगा। Sanku's heart beat uncontrollably fast. Sanku के हृदय की धड़कन तेज हो गई और तेज होकर अनियंत्रित होकर उसकी धड़कन बढ़ गई। ग्लॉसरी, ग्लॉसरी में हार्ड मीनिंग्स हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हें भी याद करें। डिजर्टेड, फोरसेकन, लोनली, खाली, सुनसान। सो फोर्थ, सो ऑन इत्यादि। वैसिलेशन, घबराहट या हिचकिचाहट। रिफ्रेन, होल्ड बैक, स्टॉप, किसी कार्य को करने से बचना। पुट ऑफ, पोस्टपोन, स्थगित करना। Blurt out, tell something suddenly, often thoughtlessly, सोचना छोड़ देना। लिंगर, डिले, स्टे, दिमाग में चलते रहना, देर करना, लटका देना। थॉर्नी, पेनफुल, डिफिकल्ट, कष्टदायक, कांटेदार, कठिन। एरियर्स, पिछला अवशेष, बकाया। ऑड्स एंड एंड्स, तमाम छोटी बड़ी चीज़ें, small articles. Thanks for watching. यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे Like और Share करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे कि आगे आने वाली videos की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलती रहेगी। Thank you very much. God bless you.